जो मेरा पहले चैनल चल रहा है उस पे टोटली कॉंटेंट नेक्स्ट मेरी कोशिज है कि प्रोग्रामिंग से रिलेटिड ही में अपलोड करूँ और जो जनल वीडियोज होती है यूट्यूब से रिलेटिड हो गया यह से रिलेटिड या अनिंग से रिलेटिड उसके लिए के लग से फ्यास वहीज अनलोजी के नाम से मैंने एक चैनल क्रियेट किया है आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा और आई का जो आइकन है वहांबे भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा और आपकी 100% स्पोर्ट की जरूरत है उसको ज्यादा से कीजेगा और सबस्क्राइब करना आपने नहीं बोलना लास वीडियो में हमने डिसकासिये किया क्या हम किस त्रीके से एज को काल्कुलेट कर सकते हैं डेज में यह मेरे सामने के बग एक मेरे सामने आया है वो यह है कि यह हमारे पास जो हम यहां पर वेरियबल यूज कर रहे थे अगर तो मैं इसको चलें दुबारा से यहां पर रिधरेस करता हूं यहां पर मैं वैलस ले लेता हूं सट्रिंग की फार्म में 10 एंडर करती हैं यान नोटानमबर अगेन इसको रिध रस करता हूं रे फार्य के रहे mesmo और रपदे यहां पर नाइट करता हूं City کیному Biz तो मेरे बास से मेरे बास यहां पर रिब्री रखेंग 3 रि sy ayud से ऺेए स्टार रहा फा से मेरे बास से डार यहां गेरखर रा रहा है तुरिए ऐखो एक फोड़ा सब्बाट है जुलिक निए देखें कहीं पे भी कोई भी बग कोई भी लॉजिक में प्रॉब्लम आ सकती है तो इसलिए उसमें बहतर यही होता है कि आप उसको डाइगनोज करें और उसको रिमूब करें बहुत इसको लेखते हैं कि किस तरीके से हम यहां पर वैलिडेशन लगा सकते हैं यह मैंने यहां एक विरियेबल दिया थए नाम से दो बोइक में यूजर से इंपुट ले रहे हैं यह तक दो ठीक है थी अब मैं यहां पर क्या करता हूं मैं यहां पर condition use करूंगा if condition use करूंगा और मैं कहता हूँ is nan ठीक है थी अगर तो मेरे पास not a number वाली condition false हो same उसी तरीके से हमारे पास यहां पर second जो age की value है वो blank ना हो अगर तो यह दोनों conditions true होती है जो हमारे पास यहां पर age का variable है उसकी value यानि के number हो और वो blank ना हो इस condition का यह मतलब है तो क्या होगा हम यहाँ पे लिखते हैं जी तो सबसे पेले आपने क्या करना है उसको pass करना है float की farm में और उसके बाद next क्या करना है इस variable को यहाँ पे मैं ले आता हूँ result को इस तरीके से same वही चीज़ है और यहाँ पे यह जो document.get element है इसको मैं यहाँ से copy करता हूँ if condition में ले आता हूँ यहाँ पे paste कर देते हैं यह ठीक है same वही है जस्ट मैं यहाँ पे if condition place कर दीगा उसके पाद यहाँ पे मैं write करूँँगा else else part में यहाँ पे मैं same इसी चीज़ को copy करता हूँ और यहाँ पे इसको मैं paste करता हूँ document.get element demo.in.estimate is equal to और यहाँ पे हम write कर देते हैं string में अगर तो वह condition false हो जाती है हम यहाँ पे show करवाएंगे please enter a valid value ठीक है ठीक इसको करते हैं save यहाँ पे enter करते हैं अगर तो फर्स करेंजी blank है please enter a valid value again आजाएं hello enter करते हैं please enter a valid value again आजाएं यहाँ पे write करते हैं 10 हमारे पास proper answer आ रहा है यहाँ पे write करते हैं 12 proper answer आ रहा है यहाँ पे again मैं write करता हूँ 10 string की form में please enter a valid value definitely अर्षिंस किया चांड किया है यूझर यहां पर जेस्ट नमबर से COR थीख U यहां पर नमबर के लब खुष भी एंड़र जाएगा तो हिंहां वो कहाई देगा प्लिज एंटि गा result प्लेश ऑपो समझ आगी हो rag screening होगी अगर तो और विडियो के निएको मैं नंबने के ने के पाद इस को भी डेज में कर्मट किया जाए तो वीडियो के ने की जएगा किसमें विडियो बना दूँँ अगर तो कुमेंट्स मिलेंगे तो मैं बनाद हूँ का अधर वाइस पर हम इन्शाला नेक्स वीडियो की तरह हो कैसा है कि दौा भी याद रखा करें और चैनल जिनों ने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया सब्क्राइब करें अलावजे नहीं